Vivo Y30 My Smart Call Setting नमस्कार दूस्तो स्वागर है आप सभी का तिकिराच YouTube चैनल पर तो दोस्तो आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा Vivo के फोन पे My Smart Call Setting आप केसे कर सकते हैं ठीक है तो यहाँ पर दोस्तो आपको एक Smart Calling का फ्यूचर भी दिया हुआए Vivo के फोन पे ये आपको पता नहीं ऑना है उसमें कौन सा सेटिंग है क्या सेटिंग्स आपको मिल जाते है तो पूरा प्रोसेस पूरा सेटिंग जानने के लिए आपको ये वीडियो जो है आनतक देखना होगा तब जाके आपको my smart calling के future के बारे में भी पता लग जाएगा सारे साथ settings को भी आप follow करके use कर पाओगे तो यहाँ पर आपका ही फाइदा होने वाला है तो वीडियो शुरू करने से पहले जाके चैनल को subscribe करें सारे साथ bell icon को click कीजे ताकि आपको latest update मिलते रहें यदि आप online से पेसा कामाना चाते हैं उसके लिए दोस्तों हमने वीडियो description पर link दे रखाएं आप जाके check out कर सकते हैं और किसी भी problem के regarding पर आप हमें twitter पर follow करके message जरू करें तो चलिए दोस्तों जाते हैं अपने mobile के setting पर scroll down कीजिए scroll down करने के बाद दोस्तों shortcut and accessibility पर जाएं ठीक है तो यहाँ पर दोस्तों एक बार जाते है smart motion पर तो यहाँ smart motion पर जाने के बाद हमें मिल जाएगा smart calling का future तो इसमें आप जैसी ही जाओगे आपको यहाँ पर कितना future मिल रहा है one two three four five six तो छे future आपको यहाँ पर मिल रहा है तो कौनसा कौनसा future आए देखते हैं smart call future को enable करने के लिए यह बटन आपको enable करना है उसके बाद आपका default calling card आप select करें ठीक है मान लेजिए आपके पास dual sim में तो एक sim को आप यहाँ पर select कर सकते हैं उसके बाद smart answer ठीक है पहले ही मैं आपको यहाँ पर बता दे रहा हूं आपको enable करकी use करना है तो आपको buttons यहाँ पर मिल जाएगा ठीक है यहाँ से enable करें और use कर सकते हैं तो सबसे पहले हम smart answer के बारे म second और third में smart mute और fourth में wave two hands free तो पहले smart answer पर जाते हैं यहाँ पर आपको यह बता रहा है कि आपको जब भी incoming call आते हैं अब उस call को pick करने के जरूत भी नहीं है ठीक है अब simply अपने जो phone है उसको कान के पास लेके जाए call pick हो जाएगा ठीक है तो यह उसी के लिए setting है और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो smart switch है इस माट्व में क्या होता है डूस Jadi आप熟 पे रहते हैं तो कॉल पर दोस्तों रहने के समय आपको speaker पे switch करने के लिए आपको buttons जो है वह click करना होता है ठीक है तो buttons यहाँ पर दोस्तों क्लिक करके ही आप speaker को switch स्जिच कर सकते हैं दोस्तों स्मार्ट स्वीच मि थो कि農िए मिलें जाता हुए है मिल जती discuss किसा आपको स्वोव कर रहे तो जैसे आप इने फोन को कान के पास लेके जाए कि दूर आप फोन को लेके जाते तो ओटोमेटिक लिए आपका जो इस्पिकर है वोन हो जाएगा ठीक है उसके बार आटे स्मार्ट म्यूट तो म्यूट पे दोस्तों आपको पता है कैसे यहाँ पर शो कर रहा है ठीक है जब भी इंकामिंग कॉल आते हैं आपको इस प्रकर से अपना जो हाथ है उसको दिखा देना है अपने स्क्रीन पर तो म्यूट हो जाएगा उसके बार वेफ जबी आपको कोई कॉल आ जाते हैं ठीक है इंकामिंग कॉल आपके हाथ गंदे है तो आप दोस्तों उसको डारेक्ली पिक कर सकते हैं हाथ को बस फोन के उपर में वेफ क कर देना है दो सिंटेमेटर या तो फिर चार सिंटेमेटर के उपर से ठीक है तो आटोमेटिक कोल पीकप हो जाएगा तो यह सब है दोस्तों आपका स्मार्ट कोलिंग फ्यूचर आपको कुई सेटिंग करना है तो इस प्रोसेस को फोलो करके आप सेटिंग कर सकते हैं और य